Hlo dosto, स्वागत है आपका इस वीडियो में। आज हम पढ़ने वाले हैं स्ट्रक्चर ऑफ chromosome और ये भी देखने वाले हैं कि chromatin क्या होता है, chromatid क्या होता है और क्या DNA और chromosome सेम होते हैं या डिफरेंट होते हैं। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। Chromosome को पढ़ने से पहले DNA के बारे में थोड़ा जान लेते हैं। अब आप कहेंगे कि chromosome पढ़ने के लिए DNA क्यों पढ़ना है, तो DNA और chromosome सेम ही होते हैं, लेकिन DNA कैसे chromosome बनता है ये भी देख लेंगे। सबसे पहले देखिए कि यहाँ पर एक सेल है जिसके अंदर न्यूक्लियस होता है, सेल के अंदर न्यूक्लियस होता है और न्यूक्लियस के अंदर होता है DNA, न्यूक्लियस के अंदर होता है DNA, यहाँ पर होता है DNA. अब जो DNA होता है इसके साथ में ये प्रॉब्लम है कि उसको हमेशा न्यूक्लियस के अंदर ही रहना पड़ेगा, क्योंकि जो साइटोप्लाज्म होता है वहां पर कुछ एंजाइम होते हैं जो कि इस DNA को डिग्रेड कर सकते हैं, इसलिए DNA को यहाँ पर ही रहना पड़ेगा। लेकिन जो DNA की लेंथ होती है वो काफी ज्यादा होती है as compare to the nucleus size. 2 metre का होता है एक सेल के अंदर DNA. अब आप देखिए सेल कितना छोटा होता है और सेल के अंदर भी न्यूक्लियस उससे भी ज्यादा छोटा होता है, और उस न्यूक्लियस के अंदर 2 मीटर के DNA को एडजस्ट करना है तो इसके लिए DNA को कुछ मॉडिफिकेशन अपने अंदर करनी होगी। तो यहाँ पर ये DNA क्या करता है, सपोज ये DNA की एक स्ट्रक्चर है और यहाँ पर इस DNA को कंडेंस होकर थोड़ा छोटा होना पड़ेगा ताकि वो न्यूक्लियस के अंदर आ सके। तो यहाँ पर DNA अपने आप को कंडेंस करता है। कंडेंस का मतलब है कि अगर इतनी बड़ी स्ट्रक्चर है तो वो छोटी करके थोड़ा छोटा हो जाएगा ताकि वो न्यूक्लियस के अंदर आ सके। तो यहाँ पर जो DNA की कंडेंसेशन होती है वो दो टाइप से हो सकती है, लेकिन DNA किसी एक को ही फॉलो करता है। और वो कौन-कौन से हो सकते हैं उसको एक बार देख लेते हैं। देखिए मेरे पास ये एक थ्रेड आपको दिखाई दे रहा होगा, ये थ्रेड है, इसको हम कंसिडर करते हैं कि ये DNA है। तो अब इस DNA को थोड़ा छोटा होना पड़ेगा ताकि वो न्यूक्लियस के अंदर आ सके। तो इस छोटे होने के लिए इसके पास दो तरीके होते हैं। एक ये होता है कि वो अपने आप को रेंडमली कोयल कर ले और कोयल करने के बाद कुछ ऐसी स्ट्रक्चर फॉर्म कर ले, तो ये छोटा हो गया है, अब ये न्यूक्लियस के अंदर आ सकता है। और दूसरा तरीका ये होता है कि ये जो DNA है ये अपने आप को रैप कर लेगा, अपने आप को इस तरीके से रैप कर लेगा और फिर से छोटा हो जाएगा। तो जो DNA होता है वो ये सेकंड वाला रास्ता अपनाता है अपने आप को छोटा करने के लिए। ऐसा इसलिए क्योंकि जो DNA है उसको आगे भी ओपन अप होना है, आरएनए बनाना है, प्रोटीन बनाना है, तो उसके लिए जरूरी है उसको फिर से ओपन होना पड़ेगा। और अगर वो इस तरीके से अपने आप को रैप करता है फिर बाद में वो ईजिली अपने आप को ओपन कर सकता है इस तरीके से, और फिर बाद में फिर से रैप कर सकता है। लेकिन अगर वो इस तरीके से अपने आप को रैंडमली कोयल करेगा तो बाद में जब उसको ओपन अप होना पड़ेगा तो काफ़ी प्रॉब्लम आएगी उसको खुलने में, और साथ ही साथ में ऐसा भी हो सकता है कि वो ब्रेक डाउन भी हो सकता है और काफ़ी समय भी यहाँ पर लगेगा उसको खोलने में। तो इस तरीके से वो अपने आप को रैप करता है। अब ये रैप करता कैसे है, उसके लिए यहाँ पर हमारे सेल में कुछ प्रोटीन होते हैं जो DNA की, DNA को अपने चारों तरफ रैप करने के लिए एग्री हो जाते हैं। उनका नाम है histone protein. वो होते हैं histone protein.
जो कि हमारे सेल में एकमात्र इसलिए बने होते हैं ताकि वो DNA को अपने चारों तरफ रैप कर सकें। और ये रैप क्यों करते हैं? क्योंकि histone protein पर पॉजिटिव चार्ज होता है और हमारे DNA पर फॉस्फेट की वजह से नेगेटिव चार्ज होता है। तो ये नेगेटिव और ये पॉजिटिव इजीली अपने आप को ऐसे कनेक्ट कर लेते हैं। अब ये जो histone protein है ये ऑक्टामर की फॉर्म में होता है। ऑक्टामर इन द सेंस कि इसके पास एच वन होता है, ये सब यूनिट है histone protein की, एच टू ए होता है, एच टू बी होता है और एच थ्री होता है और एच फोर होता है। ये पांच सब यूनिट है histone protein की। इसमें से जो एच वन होता है उसका एक अलग अलग मतलब फंक्शन है और बाकी ये जो चार हैं ये ऑक्टामर बनाते हैं। कैसे बनाते हैं? यहाँ पर एच टू ए आएगा, यहाँ पर एच टू बी आएगी, एक सब यूनिट एच टू ए की होगी और एक पीछे की साइड एच टू ए ही होगा। इसी तरीके से जो एच टू बी है यहाँ पीछे की साइड एक और एच टू बी होगा। ऐसे ही दो पार्ट होते हैं एच थ्री के और दो ही होते हैं एच फोर के। तो अब आपने देखा one two three four five six seven eight, तो ये स्ट्रक्चर होती है ऑक्टेट, ये होता है ऑक्टेट। तो अब यहां पर DNA प्लस histone protein ये अब रैप करेंगे किस तरीके से, ये देखिए कि ये हमारे पास ऑक्टेट ऑफ histone protein आया है, ये ऑक्टेट ऑफ histone protein आया है और यहाँ पर ये जो DNA है ये अपने आप को रैप कर लेगा इस तरीके से, इस तरीके से अपने आप को रैप कर लेगा। लेकिन ऐसा नहीं होता है कि एक ही ऑक्टेट यूनिट पर सारा DNA रैप हो सके, यहाँ पर मिलियंस ऑफ ऑक्टेट होते हैं और जिस पर ये जो DNA है रैप करता है। तो ये जो एक यूनिट है इसको बोलते हैं Nucleosome, इसको बोलते हैं Nucleosome, जिसके अंदर क्या होता है, ऑक्टेट ऑफ हिस्टोन होता है, ऑक्टेट ऑफ हिस्टोन होता है और, और 150 बेस पेयर ऑफ DNA होते हैं। एक Nucleosome के अंदर ऑक्टेट ऑफ हिस्टोन होता है जिसमें H two A, H two B, H three और एच फोर आएगा और साथ में DNA का कितना अमाउंट होता है, DNA का होते हैं 150 बेस पेयर ऑफ DNA. इस तरीके से ये Nucleosome बना है। अब यहाँ पर बहुत सारे Nucleosome होते हैं जो कि आपस में इस तरीके से कनेक्ट भी रहेंगे, इस तरीके से कनेक्ट भी वो रहते हैं, ऐसे वो कनेक्ट रहेंगे और फिर आगे एक Nucleosome आएगा, इस तरीके से काफी सारे आ जाते हैं। तो यहाँ पर जब ये बहुत सारे हो जाएंगे तो ये फर्दर अपने आप को और कंडेंस कर लेते हैं, अपने आप को और ज़्यादा कंडेंस कर लेंगे इस तरीके से। ये सब क्या है, ये सब Nucleosome है जो और भी ज़्यादा पास आ चुके हैं अब यहाँ पर इस तरीके से, और ये और आगे और भी कंडेंस होते हैं। तो इस तरीके से जब वो कंडेंस होते हैं तो इसको बोलते हैं chromatin, इसको बोलते हैं chromatin.
chromatin का मतलब होता है कि जब एक Nucleosome है, यहाँ पर DNA है, फिर दूसरा Nucleosome है, यहाँ पर DNA है, फिर तीसरा Nucleosome है, फिर यहाँ पर DNA है। तो ये जो स्ट्रक्चर है इसी को बेसिकली बोलते हैं कि ये chromatin है। तो आपने देखा DNA से पहले Nucleosome बना है, अब Nucleosome ने chromatin बना दिया है। अब जब chromatin और ज़्यादा कंडेंस होता है तब chromosome फॉर्म होता है। किस तरीके से? यहाँ पर ऐसी स्ट्रक्चर फॉर्म हो जाती है। कैसे? जब ये और ज़्यादा कंडेंस हो जाएंगे तो यहाँ पर ऐसे स्ट्रक्चर फॉर्म हो जाती है और इसी को हम बोलते हैं chromosome. इसी को हम बोलते हैं chromosome. ये है हमारे पास जो बन के आया है chromosome. तो आपने देखा chromosome क्या है, DNA ही है, बट DNA कैसा होता है, कंडेंस फॉर्म में आ जाता है तो वो chromosome को फॉर्म कर देता है। अब chromosome के भी कुछ पार्ट्स होते हैं, जैसे कि ये जो सेंटर वाला पार्ट होता है इसको बोलते हैं सेंट्रोमियर, इसको बोलते हैं सेंट्रोमियर, ये जो बीच वाला पार्ट होता है। और ये जो एंड वाला पार्ट है ये वाला और ये, इनको बोलते हैं टीलोमियर, इनको बोलते हैं टीलोमियर। ये होते हैं टीलोमियर और ये होता है सेंट्रोमियर। तो ये देख लिया है हमने chromosome के बारे में। अब देखते हैं कि chromatid क्या होती है। अभी हमने देखा DNA से chromosome कैसे फॉर्म होता है। यहाँ पर मैंने स्ट्रक्चर ड्रॉ किया है chromosome का, लेकिन सेल के अंदर एक और प्रोसेस होती है जिसको बोलते हैं रेप्लिकेशन, जिसको बोलते हैं रेप्लिकेशन। रेप्लिकेशन का मतलब होता है अमाउंट डबल ऑफ DNA, यानी कि जो DNA का अमाउंट है वो डबल हो जाएगा यहाँ सेल के अंदर। तो डबल होने के बाद ये जो स्ट्रक्चर है ये कुछ ऐसी हो जाएगी। ये हमारे पास पहले से ही था और यहाँ पर एक और फॉर्म हो जाएगा बिल्कुल सेम। यहाँ पर जो DNA था, अब ये DNA का अमाउंट यहाँ डबल हो गया है, तो इस तरीके से एक और स्ट्रक्चर फॉर्म हो जाती है। तो ये जो है ये पूरा, इसको हम बोलते हैं chromatid, chromatid बोलते हैं। और ये जो सेकंड फॉर्म हुआ है इसको बोलते हैं सिस्टर chromatid, सिस्टर chromatid, क्योंकि ये बिल्कुल सेम होती है इसके जैसे ही, तो उसको हम बोलते हैं सिस्टर chromatid. और यहाँ पर ये होता है सेंट्रोमियर। लेकिन अब आ-, अगर आप इसको कहते हैं कि ये chromosome है, एक chromosome है, तो अब आपको यहाँ ये नहीं कहना है कि ये दो chromosome हो गए हैं, क्योंकि नंबर ऑफ chromosome डिफाइन करता है ये सेंट्रोमियर। जितने सेंट्रोमियर होंगे उतना ही chromosome का नंबर होगा। तो यहाँ पर भी एक सेंट्रोमियर था और अभी यहाँ पर भी एक ही सेंट्रोमियर है, तो इसका मतलब है ये भी एक ही chromosome है और ये भी एक ही कंसीडर किया जाएगा। लेकिन अगर मैं इसको यहाँ से अलग कर देती हूँ, इसको अगर मैं यहाँ से अलग कर देती हूँ तो ये कुछ ऐसा हो जाएगा, एक ये हो जाएगा और यहाँ पर एक ये फॉर्म हो जाएगा, एक ये फॉर्म हो जाएगा। अब आप कह सकते हैं कि ये दो chromosome हैं। अब आप कहेंगे कि ये दो chromosome हैं क्योंकि यहाँ पर नंबर ऑफ सेंट्रोमियर भी टू ही है, एक ये है और एक ये है, तो ये chromosome भी दो ही होंगे। ये सिंगल chromosome है और ये भी सिंगल chromosome है। अभी हमने देख लिया है कि DNA से कैसे chromosome फॉर्म होता है। सबसे पहले DNA होता है जो histone protein के साथ में मिलकर Nucleosome बनाता है, और Nucleosome फिर और कंडेंस हो जाएगा तो chromatin फॉर्म करेगा, और ये chromatin जब और ज्यादा कंडेंस हो जाता है तब जाकर chromosome फॉर्म होता है। तो आज की इस वीडियो में दोस्तों इतना ही। जानकारी अगर आपको अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर से करना। Thank you.